जनता दल के संसद्य वोट के राश्ट्री अधियक्ष उपेंद्र कुश्वाहा ने भारत सरकार से OBC के रिजर्वेशन के 50 प्रतीशत को बरहाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार को इस दिशा में कदम उठाने चाहिए। भारत सरकार अगर 50 प्रतीशत के रिजर्वेशन को आगे बरहा देगी तो OBC के लिए बहुत ही फायदे मन होगा। एक चार तो वास्तों में हर कोई मंझूर नहीं कर सकता है। सब को सुईकाज नहीं हो सकता है हिंदुस्तान जैसी जगह जहां सबको एक साथ लेकर चलने की प्रउप्रा रही है। संस्कीर्टी है यह हमारी पाचान है और उसमें फिर और लोग अलग तरीके से बात करते हैं तो डेमोक्राइसी में सब को अपनी बात करनी की छूट है लेकिन किसी की बात से किसी की आसमती हो सकती है तो आरजनी कैसे चीजों को टेकल कर रहा है उनका विसे लेकिन जिस तरह से बाहर जो ख़वर आ रही थी सुधाकर जी के बारे में जिस तरह से स्टेट्मेंट सरकार के खिलाफ उनका रहा था तो सुभाविक रूप से उस पर तो उनकी पार्टी ने कारवाई की है अब बागी जगता वागु का यहां तक सवाल है तो जगता कि कई बार हम लोग को भी उतने पुराने लोग की बात ही नहीं समझ में आती है कि क्या है लेकिन हम फिर कहेंगे कि अब उनकी बात को समझने हम समझें इसकी हम को जरूरत भी नहीं है उनकी पार्टी का मामला है पार्टी में जो कुछ भी होगा उनकी पार्टी करें नहीं रहते हैं, तो उसका आसर महा का डूंदन पर पड़ेगा? ने, ने, कोई तो प्रदेस अध्यक्ष होगा, इसलिए उसका आसर पड़ेगा जैसा क्या होगा उसमें अब हम नहीं करने कि उण रहेंगे नहीं रहेगी। नहीं ही रहेगा। तो आड़ेटी को तह करना है लेकिन जो कुछ भी होगा आड़ेटी का डिसीजन होगा हम लोग तो गटवंदर के पार्ट है ना जिस पार्टी में सदस्यों की संख्या जादा होगी भीर जादा होगी तो थोड़ा दिरे से इस तरह का दीखेगा लेकिन उसके लिए सिस्टम ह कहीं कोई किसी के पास से तो कम्प्लेंड करीं की जगह है वहां लोग कंप्लेंड कर है और फेर निदान होगा। करेंगे हम कोई अलग से स्पेसिफिक किसी पर नहीं काएंगे हम जेनरल कहेंगे कि आम अधाताओं को सिर्फ और सिर्फ देखना चाहिए कि क्यों हम वोट कर रहे हैं और वोट करने के लिए डेवलप्मेंट का काम है नितिश कुमार जी का नित्रुत है समाज के सभी बर्क को लेकर कि नितिश जी चल रहे हैं तो उसकी अधारभी लोगों को मद्दान करना चाहिए बागी कोई पार्टी जा रही है तो जाएगे जी चुनाओ प्रचार में तो नितिश जी जाते ही रहे है उप शुनाओं में अभी जो प्चुनाओं हुआ था उसमें तवियत नहीं ठीक थी उनकी तो उसकारण से नहीं गया उसके पहले के चुनाओं में तो गहीं थे कुछेश रस्थान तार्वापूर तो आप सेक्ट कि कि लोगोंने भी विभिख वर उटारा रहा है लेकिन वहां लड़ा तो दारेक्ट लड़ाय होगी सब्सक्राइब में य। घटबंधंड बंद मोट इतना बाड़ी है कि सब्सक्राइब अगर उमिद्वार हो गए इस मक्सचत में जिसे आपने देखा को पाल गर्ट में किस तरह से वोट 12,000 काटा जिसका असर पड़ गया परिनाम पड़ तो आम लोगों को सोचना है कौन जीतने हारने के लिए लग रहा है और कौन सिर्फ वोट काटने के लिए लग रहा है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए लोगों क करने चाहिए अंतिम डिसीजन तो आम लोगों का होता है मुस्कीले बढ़ी से थोड़ा तो को पाल गर्ट में दिखा लेकिन हर जगा उस रूप में मुस्कीले होगी ऐसा हम नहीं मानते हैं और कुरहनी में जिस तरह से मद्दाताओं का समीकरन है उसके आधार में महां गट मंदर के सामने कोई चैलेंज नहीं है लेकिन फिर भी एक एक वोट है हमारे पक्षी में हो अधिक से अधिक मारजीर हो इस बात के लिए तो आम लोगों से हम अपील करेंगे हैं दखिए आईटी हो या सी भी आई हो या एडी मैंने जो जो किंद्री एजिंसिया है जो चाप आने के लिए और विपक्ष को तबा करने के लिए इस सब्धोरा अभी देखें कि हाल के दिनों में जुलाइक के महीना में भारती संसर में जब एडी का कुछ वर्सों का किरिया कलाब का रिपोर्ट पेस्ट किया गया जिसमें एडी का पांग चोबन सो बाइस केस में मात र इद्रीय जिस्या जो है सभी समय ठीम हो की साजेपर चलता है जो सारी चीज जो है दवाव लाने के लिए विपक्ष को तबा करने के लिए यह सब पूरे परानी के साथ किया जागा पैदा में भीजेप को क्या फैदा होगा यहां तो आप जाने लीजे कि बिहार की जंता न पूरे देश की जंता जो है बीजेपी के चाल को उनके कुटि stressing को विजेपी जो अभी समिधान के हत्ता कर रही से यहाद === ignored कर रहे हैं सभी खेल को बीजेपी के जनता ने समझ चुका है उंका खेल समाप्त होने वाला है आने वाला 24 में पूरे जगा जो हमारा पूरे देश में महा कठमिदन किराज